जैहिन वनमातरम सात्यों आज बात करेंगे BPT Entrance Exam 2023 के बारे में सात्यों BPT Entrance Exam 2023 में बहुत सारे ऐसे पॉइंट हैं जिनको जानना बहुत ज़रूरी है तो सात्यों आज की वीडियो बहुत ही महत्पूर होने वाली है पूरे डिटेल में आपको बताने वाला हूँ के BPT Entrance Exam 2023 में आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है तो साथियो वीडियो में तक बने रहेगा लाश्ट में एक बहुत important point आपके साथ discuss करने वाला हूँ तो वीडियो में तक बने रहेगा और यदि आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल जो सस्क्राइब को लेजेगा बेल आकें को प्रैस कलिजेगा क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरीके की information वीडियो लात रहता हूँ तो साथियो बात करेंगे यदि आपको उत्तर प्रदेश के किसी भी college से BPT course करना है तो उसके लिए आपको entrance exam देना compulsory है उसका जो exam है वो आपका 18 जून को होने वाला है जिसके admit card जारी कर दिये गए है साथियो बहुत ही महत्पूर्ण point है जो मैं आपके साथ discuss करने वालो हूँ लेकिन उससे पहले बहुत ही important information आपके साथ share करनी थी साथियो discussion box में मैंने एक link दिया हुआ है सक्षम scholarship के नाम से हर साल सक्षम education हजारों बच्चों को scholarship provide करता है तो यदि आपको भी किसी भी course में admission लेना है यहने कि जैसे आपको BPT में admission लेना है तो वहाँ पर जाकर आप अपना registration कर सकते हैं आपको confirm हो जाएगे कि आपको कितनी scholarship मिल सकती है यह जो scholarship होगी यह government से अलग होगी यह आपकी up to 100% तक scholarship दी जाती है तो वहाँ पर जाकर आप अपना registration कर सकते हैं registration बिलकुल free of cost है और जादा से जादा बच्चों में भी share कर सकते हैं अब बात करते हैं साथियो आपको अपना किसन की बातों का ध्यान लगना है तो साथियो आपको यदि आपको bpt course करना है तो उसके लिए जो आपका admit card है वो आ चुके हैं 18 जून को आपको जो exam होना है तो admit card में बहुत सारी guidelines आपको दी गई है सबसे पहला है आपको जो अपना एक photo admit card पर लगाना है यानि कि जो आपने अपना upload किया था exam form भरते समय यानि कि जो आपने entrance exam form भरा था तो उस समय जो आपने photo upload किया था वही photo आपका होना चाहिए वो photo आपको paste करना है इसके साथ साथ आपको अपना जो एक ID proof लेकर के जाना है ID proof में आपकी date of birth आपका नाम सही होना चाहिए उसके साथ साथ ID proof में आपका photo होना अनिवार यह है इसके साथ साथ आपको जो सबसे ज़्यादा important है वो है आपको timing का ध्यान रगना है आपको जो exam है वो आपका 11 बजे से और 2 बजे तक है लेकिन आपको center पे जो आपकी entry बंद हो जाएगी वो आपका 10 बज़ के 15 मिनट पे entry बंद हो जाएगी तो आपको center पे time से पहुंचना है यदि आप 10 बज़ के 15 मिनट के बाद पहुंचते हैं तो आपकी entry नहीं होगी तो साथियों सबसे important है आपको time का ध्यान रखना है तो आप कोसिस यह कीजिएगा यदि आप दूर है आपका center तो आप 9 बज़े तक साड़े 9 बज़े तक center पर जरूर पहुंच जाएं इसके साथ साथ साथियों आगे बात करें कि आप किसी भी प्रकार का इस प्रकार का आपका material नहीं होना चाहिए क्योंकि जो exam है वो बहुत ही सक्थ होने वाला है कड़ी निगरानी में होने वाला है यति आप किसी भी प्रकार का इस type का material अगर आपका पकड़ा जाता है तो हो सकता है आपको केरिये खराब हो जाए तो कोसिस कीजेगा आप इस तरीके की चीजों में ना पड़े तो यानि कि आप अपना इन चीजों को दूर रखेगा क्योंकि अगर आपको कोई number कम भी आते हैं तो कोई problem नहीं है आपको college अगर government college नहीं मिलता है तो साथियो यदि आपको information अच्छी लगी हो तो वीडियो को like और channel को subscribe करना मत भूलेगा मिलते हैं आपसे नेक वीडियो को इस तरीकी information के साथ तब तक के लिए जै हिंद जै भारत